Students, welcome to the classes. I am Ishwar Biswas, a passionate biology lecturer. Today we are going to discuss some important topic from your chapter named Control and Coordination. And uh, इस चैप्टर में मैंने लास्ट टाइम आपसे जो बात कही थी वो कुछ इस तरह से थी। देखो भाई, हमने लास्ट टाइम कहाँ छोड़ा था ये LECTURE, तो देखो मैंने आपको ये बताया था कि जब भी हमें हमारे एनवायरनमेंट में कोई भी चेंज होता है तो वो चेंज हमारी बॉडी में एक अप्रोप्रिएट मूवमेंट को इवोक करता है, और ये जो अप्रोप्रिएट मूवमेंट हम करते हैं ये किसके रेस्पॉन्स में करते हैं, इस एनवायरनमेंट में जो चेंज हो रहा है उसके रेस्पॉन्स में करते हैं। और फिर मैंने इसके बाद आपको ये भी बताया था कि आ, जो भी हम ये रेस्पॉन्स देते हैं वो कुछ कंट्रोल्ड मैनर में हम देते हैं, ठीक है ना। जो भी हम रेस्पॉन्स दे रहे हैं वो हम कुछ कंट्रोल्ड मैनर में देते हैं, ठीक है ना, अपने एनवायरनमेंट को देखते हुए देते हैं। तो मैंने लास्ट टाइम आपको ये भी बताया था कि हमें कुछ ऐसे सिस्टम की तो जरूरत है, या फिर हम कुछ ऐसे सिस्टम का यूज तो करते हैं जो कि हमारी बॉडी को कंट्रोल करता है और उस बॉडी के फंक्शन को एक कोऑर्डिनेटेड वे में चलाता है, ठीक है ना। तो स्टार्ट करते हैं भाई, स्टार्ट करते हैं कि हमारी बॉडी में ऐसा कौन सा सिस्टम है और हमारी बॉडी ये पता कैसे लगा पाती है कि एनवायरनमेंट में चेंज हो रहा है। तो देखो भाई, हमारी बॉडी में जो भी चेंज हो रहा है उसको हम फाइव सेंस ऑर्गन की मदद से ही पता लगा पाते हैं। ये बात तो आप जानते होंगे, ठीक है ना। जो भी हमारी एनवायरनमेंट में चेंजिंग आ रही है, एनवायरनमेंट में अगर कोई भी चेंज आ रहा है तो इस एनवायरनमेंट में हुए चेंज को हमें क्या करना है, डिटेक्ट करना है। तो एनवायरनमेंट के चेंज को जो डिटेक्ट करते हैं उन ऑर्गन्स को हम बोलते हैं सेंस ऑर्गन्स, ठीक है ना। तो वो पांच ही तरह के हैं, आप देख सकते हैं, आपने नाम तो सुना ही होगा, eye, ear, nose, tongue and skin, ठीक है ना। स्किन के बारे में अगर मैं आपको बता दूं, स्किन के बारे में आपको पता भी होगा, skin is the largest organ. हमारी बॉडी का जो लार्जेस्ट ऑर्गन है वो क्या है, स्किन ही है, ठीक है ना। अच्छा चलो कोई बात नहीं, तो बातें मैं करता रहूंगा टाइम टाइम पे, आपको पता होना चाहिए था, एंड I hope आपको ये पहले से ही पता होगा। चलो भाई, अब हमारे सेंस जो ऑर्गन है ना, इनके ऊपर ना कुछ रिसेप्टर लगे होते हैं। क्या लगे हुए होते हैं, रिसेप्टर। अब ये रिसेप्टर क्या काम करते हैं, ये रिसेप्टर का काम ही तो होता है डिटेक्ट करना। और ये रिसेप्टर कुछ स्पेशल तरह की nerve cell ही होती हैं, ठीक है ना, nerve cell. और सेंसरी ऑर्गन में जो हमारी nerve cell लगी हुई होती हैं, जो भी nerve cell या nerve cell बोल दीजिए या फिर NEURON बोल दीजिए, ठीक है ना, जो भी nerve cell या NEURON हमारे सेंसरी ऑर्गन में लगे हुए होते हैं, उन nerve cell को हम बोलते हैं सेंसरी NEURON। क्या बोलते हैं, सेंसरी NEURON हम उनको बोलते हैं।
ठीक है जी, आपको ये बात याद रखनी है। फिलहाल बात करते हैं वो कौन कौन से रिसेप्टर हैं। तो देखिए स्किन में जो रिसेप्टर है उसका नाम है थर्मो रिसेप्टर, ठीक है ना। थर्मो रिसेप्टर जो बॉडी में जहां से भी बॉडी किसी भी चीज के टच में है तो टच के बारे में पता लगाती है, ठीक है ना। अगर हमें कोई टच कर दे तो वो हमें पता कैसे चलता है, इस थर्मो रिसेप्टर के वजह से। ओके, इसके बाद बात करते हैं ऑल फैक्टरी रिसेप्टर की, जो कि नोज में होता है, और ऑल फैक्टरी रिसेप्टर स्मेल के बारे में पता लगवाता है कि हमारे आसपास एनवायरनमेंट में स्मेल कैसी है। अगर गंदी स्मेल होगी तो आप वहां बैठना पसंद नहीं करोगे। तो आपने एनवायरनमेंट में चेंज को डिटेक्ट किया और ये मैसेज इन रिसेप्टर्स के थ्रू आपके नर्वस सिस्टम में गया और नर्वस सिस्टम से फिर एक रेस्पॉन्स आया और उस रेस्पॉन्स की वजह से आप क्या करते हैं, मूवमेंट कर पाते हैं। ये बात हम लास्ट टाइम कर रहे थे, ठीक है ना। अच्छा, इसके बाद बात करते हैं टेस्ट की। तो देखिए टेस्ट के लिए जो रिसेप्टर होता है हमारी बॉडी में वो टंग में मौजूद होता है, हम्म, और इसी की वजह से हम डिफरेंट काइंड ऑफ टेस्ट के बारे में पता लगा पाते हैं। और लाइफ प्रोसेस में मैंने आपको टेस्ट बड्स के बारे में बताया था। फिलहाल क्या आप अपनी नाक को बंद करके किसी चीज का टेस्ट ले सकते हो? सोचिए, तब तक मैं आपको ये बता दूंगा नेक्स्ट स्लाइड में, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं अपने नेक्स्ट रिसेप्टर की, जो कि है फोटो रिसेप्टर, जो कि हमारी बॉडी में मौजूद होता है आईज में, जिसकी मदद से हम किसी भी चीज को देख पाते हैं, इस पूरे एनवायरनमेंट को देख पाते हैं कि एनवायरनमेंट में क्या-क्या चल रहा है, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं अपने नेक्स्ट रिसेप्टर जिसका नाम है फोनो रिसेप्टर। देखिए फोनो रिसेप्टर, आपने एक वर्ड सुना होगा ना, फोन, सेल फोन बहुत चलाते हैं आजकल बच्चे, और आप मेरी इस वीडियो को भी तो फोन में ही देख रहे होंगे मोस्टली बच्चे। तो फोन, फोन और फोनो रिसेप्टर, ठीक है ना, रिलेटिंग वर्ड है और दोनों का मतलब होता है साउंड से और हियरिंग से, ठीक है ना। तो फोनो रिसेप्टर की मदद से हम किसी भी चीज को जो भी वो साउंड प्रोड्यूस कर रही है उसको हम सुन पाते हैं, और ये मौजूद कहाँ होता है, ईयर में, ठीक है जी। आई होप आपको ये पांचों रिसेप्टर के बारे में पता चला होगा। हालांकि रिसेप्टर्स तो और भी आप पढ़ोगे हायर क्लासेस में, लेकिन फिलहाल बेसिक लेवल पर आपको ये ही जानना बहुत ज्यादा जरूरी बन जाता है। अच्छा चलो यहाँ तक आपको पता चल गया। खैर मैं आपके इस क्वेश्चन को क्लियर कर देता हूँ कि जो मैंने यहाँ बात करी थी, ठीक है ना। अच्छा तो आपने तो जवाब सोच ही लिया होगा कि नाक बंद करके हम किसी भी चीज का टेस्ट नहीं ले सकते। खैर फिलहाल इस लड़की ने ये नाक बंद क्यों की होगी और हाथ में दूध का गिलास ले रखा है, क्यों किया होगा इसने ऐसा? तो इसका जवाब है, वो तो आप भी जानते हैं इसका जवाब क्या है। इसका जवाब है कि उसको दूध पीना पसंद नहीं है, तभी लोग नाक बंद करते हैं दूध पीते वक्त। और ऐसे केस आपने सुने जरूर होंगे।
कि लोगों को दूध क्यों पसंद नहीं होता है, ठीक है ना, क्योंकि उनको उसकी स्मेल पसंद नहीं होती अगर आप गौर से उसकी स्मेल पे फोकस करें तो। खैर मुझे ऐसा कोई केस नहीं है, मेरे साथ ऐसा कोई भी केस नहीं है, मुझे दूध पीना बहुत ज्यादा पसंद है, ठीक है ना। हाँ, लेकिन कुछ लोगों के साथ ऐसा केस होता है तो वो क्या करते हैं, दूध पीते वक्त अपनी नाक को बंद कर लेते हैं, ठीक है ना। तो इसने नाक क्यों बंद करी होगी? तो <laughs> देखो भाई, आपके घर में ऐसा केस कब होता होगा? जब आपकी मम्मी पीछे पड़ रही हो, बेटी दूध पी ले या बेटा दूध पी ले नहीं तो मारूँगी तुझे, हम्म, वो मम्मी आपकी शाउट कर रही होंगी आपकी तरफ और आप कह रहे हो नहीं मुझे दूध नहीं पीना, फिर आपकी मम्मी आपको पनिशमेंट दे रही होंगी। <laughs> तो देखो भाई, नाक बंद करने से क्या क्या फायदे मिले। एक तो ये फायदा मिला कि आपको पनिशमेंट नहीं मिली, आप मदर से मिलने वाली पनिशमेंट से बच गए, है ना, पनिशमेंट आपको नहीं मिलनी है। दूसरा, milk is a complete food और मिल्क से मिलने वाला सभी नरिशमेंट जो भी है, मिल्क के अंदर जो भी नरिशमेंट है वो आपको मिल जाएगा, ठीक है। तीसरा, आपको इसका जो टेस्ट है, टेस्ट छोड़ो, इसकी जो स्मेल है, हम्म, देखो मैं कैसे कंफ्यूज कर रहा हूँ, स्मेल और टेस्ट, इसके बारे में आपको पता नहीं लगेगा। सर आपने एक साथ क्यों लिखा ये? क्योंकि भाई ये दोनों जो रिसेप्टर होते हैं ना एक साथ वर्क करते हैं। किसी भी चीज की जो स्मेल है अगर वो अच्छी आ रही है, किसी भी फूड की अगर स्मेल अच्छी आ रही है तभी आप उसको टेस्ट करना चाहेंगे, और अगर उसकी स्मेल आपको अच्छी नहीं लग रही है तो आप उसको टेस्ट नहीं करेंगे। हम्म, सर्दियों के टाइम पे क्या होता है, सर्दियों के टाइम पे है ना भाई, विंटर के टाइम पे क्या होता है, जब विंटर का टाइम आता है, विंटर के टाइम में एक तो आपकी जो नोज है उसमें ना एक बीमारी है, इसका नाम है नोजिया, जिसको जुकाम बोलते हैं। आपको नोजिया हो रहा होता है, तो नोजिया की वजह से क्या हो जाएगा, आपका जो आ, स्मेलिंग है, स्मेलिंग मतलब ऑल फैक्ट्री जो रिसेप्टर है वो क्या हो जाएँगे, आपके ब्लॉक हो जाएँगे, और ऑल फैक्ट्री रिसेप्टर ब्लॉक हो जाएँगे मतलब आपको उसकी स्मेल के बारे में पता नहीं चल रहा, और जब आपको स्मेल के बारे में पता नहीं चल रहा तो आपको उसका टेस्ट भी अच्छे से नहीं आएगा, ठीक है ना। तो इससे हम एक बात पता लगा लेते हैं कि जो ऑल फैक्ट्री रिसेप्टर हैं और जो आपके गस्टेटरी रिसेप्टर हैं ये एक साथ वर्क करते हैं और इनके जो फंक्शन है वो आपस में क्या है, क्लोजली रिलेट करते हैं। और इसके ऊपर आपके एनसीईआरटी में एक्टिविटी 7.1 दे रखी है, आप उसको पढ़ सकते हो और जवाब के लिए आपको यहाँ से सॉल्यूशन मिल चुका है, ठीक है। अच्छा, इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट।
स्लाइड की, और नेक्स्ट स्लाइड में मैं आपको बता रहा हूँ कि NEURON क्या होता है, nerve cell क्या होती है, जिसकी मदद से आ, हम चीजों को रिसेप्ट कर पाते हैं, अपने एनवायरनमेंट में हो रहे चेंज को डिटेक्ट कर पाते हैं, ठीक है ना, जो कि उन सेंसरी ऑर्गन में लगे हुए थे। मैंने अभी अभी आपको रिसेप्टर के बारे में बताया था, ठीक है। तो आपकी बुक में जो nerve cell के बारे में डायग्राम दे रखा है वो इस तरह से दे रखा है, ठीक है, आपको दिख रहा होगा। हम्म, अब इनके पार्ट्स के बारे में एक करके हम स्टडी कर लेते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं हम डेंड्राइट की। देखो भाई, ठीक है ना, ये आपकी nerve cell है। nerve cell सबसे पहले मैं बात करूँगा डेंड्राइट की। तो देखो आ, किसी भी सेल को अगर आपने स्टडी किया होगा तो सेल के अंदर आप मेनली क्या क्या पढ़ते हो, मेन स्ट्रक्चर क्या क्या होती है सेल की। एक तो उसका सेल मेम्ब्रेन होता है, एक उसका न्यूक्लियस होता है, ठीक है ना, और यहाँ पे प्रेजेंट साइटोप्लाज्म होता है, ठीक है ना, जो बीच में यहाँ पे क्या प्रेजेंट है, साइटोप्लाज्म प्रेजेंट है, ये भी इंपॉर्टेंट चीज है। तो सेल मेम्ब्रेन, न्यूक्लियस और इसका साइटोप्लाज्म, ठीक है, साइटोप्लाज्म। अच्छा देखो भाई, इसका जो साइटोप्लाज्म वो यहाँ पे है, ये जो आपको दिख रहा है ये इसका साइटोप्लाज्म है, ठीक है ना, और ये रहा इसका न्यूक्लियस और ये रहे इसकी सेल मेम्ब्रेन, ठीक है ना, ये इसकी क्या है, सेल मेम्ब्रेन ही है। अब इसकी जो सेल बॉडी है, जिसको मैं मेन सेल बॉडी बोल रहा हूं, इसमें से कुछ एक्सटेंशंस बाहर की तरफ निकली हुई हैं, बाहर की तरफ कुछ एक्सटेंशंस निकली हुई हैं। ये जो एक्सटेंशन बाहर की तरफ निकली हुई है, इन्हीं को हम क्या बोल रहे हैं, डेंड्राइट बोल रहे हैं, ठीक है ना, आपको ये याद रखना है, क्या बोल रहे हैं हम, डेंड्राइट बोल रहे हैं। तो डेंड्राइट क्या है सर, क्या काम करता है? तो देखो भाई, डेंड्राइट क्या काम करता है, आपको दिख रहा होगा, डेंड्राइट ऑब्टेन करता है किसी भी इंफॉर्मेशन को, इंफॉर्मेशन क्या करता है, ऑब्टेन करता है और इसको कैरी करता है, ठीक है ना, सेल बॉडी तक। तो यहाँ से अगर बाहर से कोई भी इंफॉर्मेशन आ रही है तो इसको कैरी करेगा और कहाँ तक लेके आएगा, सेल की मेन बॉडी तक इसको लेके आएगा। तो ये काम हो गया डेंड्राइट का। अच्छा, आपके सिलेबस में नहीं है, लेकिन एक और मैं आपको एक्स्ट्रा ज्ञान देना चाहूँगा यहाँ पे। इस सेल बॉडी के अंदर कुछ ग्रेन्यूल्स मिलते हैं, कुछ ग्रेन्यूल्स। ग्रेन्यूल हम स्फेरिकल बॉडीज को बोलते हैं, ठीक है ना, स्फेरिकल, छोटी छोटी स्फेरिकल बॉडीज को हम ग्रेन्यूल बोलते हैं। और इन ग्रेन्यूल का नाम है निसल्स ग्रेन्यूल, ठीक है ना, निसल्स ग्रेन्यूल नाम है इनका। अब ये काम क्या करते हैं तो सुनो भाई, निसल्स ग्रेन्यूल के अंदर क्या होता है, प्रोटीन सिंथेसिस होता है, ठीक है ना। और ये इन्हीं प्रोटीन को कहाँ भेजते हैं, सेल बॉडी में भेजते हैं। देखो साइटोन बोल दो या सेल बॉडी बोल दो, आपको समझ में आ जाएगा। अभी अपने लेवल पे इसको ऐसे समझ लो, साइटोन को ही क्या बोलते हैं, सेल बॉडी बोलते हैं, ठीक है जी। अच्छा, इसके बाद आगे बात करते हैं, हम्म तो निसल्स ग्रेन्यूल मैंने आपको बता दिया है और डेंड्राइट मैंने आपको बता दिया है। अब बात करते हैं सेल बॉडी की। तो देखो सेल बॉडी में ही सभी फंक्शन क्या होते हैं, कंट्रोल किए जाते हैं। सभी फंक्शन क्या होते हैं, कंट्रोल किए जाते हैं। क्यों? कंट्रोल का काम कौन करता है? न्यूक्लियस ही तो करता है। और न्यूक्लियस कहाँ मौजूद है? सेल बॉडी में ही न्यूक्लियस आपका मौजूद है। इसलिए मैं बोल सकता हूँ कि सेल बॉडी क्या कर रहा है, कंट्रोल करता है बाकी सभी फंक्शन को। अब ये कंट्रोल भी किस वजह से कर पा रहा है? क्योंकि इसके पास क्या मौजूद है? न्यूक्लियस मौजूद है। तो न्यूक्लियस क्योंकि इसके पास है, इसलिए ये इसको कंट्रोल कर पा रहा है। अब न्यूक्लियस कैसे कंट्रोल करता है, इसके लिए मैं ना सेल चैप्टर के ऊपर नाइन्थ क्लास में जो आपका सेल है उसके ऊपर एक वीडियो बना रखी है, उसमें सिर्फ और सिर्फ न्यूक्लियस वाला पोर्शन आप पढ़ सकते हो, ठीक है। अच्छा, उसमें आप पढ़ेंगे कि डीएनए वगैरह उसमें होता है, ठीक है ना, डीएनए कैसे कंट्रोल करता है, आरएनए और फिर प्रोटीन बनते हैं, ये सब आप जानते होंगे, ठीक है ना। अच्छा, सेल बॉडी के बाद अब यहाँ पे नेक्स्ट पार्ट आता है आपका एक्सॉन। एक्सॉन क्या है? एक्सॉन, ठीक है भाई, एक्सॉन देखो, एक्सॉन क्या करता है, ये ट्रांसफर करता है इलेक्ट्रिकल सिग्नल को, ठीक है ना, और जिसकी मदद से हमारी बॉडी में क्या हो पाती है, कोई भी मूवमेंट हो पाती है। अब सर ये इलेक्ट्रिकल इंपल्स क्या है, इसके बारे में तो आपने बताया नहीं। इलेक्ट्रिकल इंपल्स, तो सुनो भाई इंसानों, ध्यान से सुनना मेरी बात को। इलेक्ट्रिकल इंपल्स क्या होता है, देखो भाई, जो भी एनवायरनमेंट में चेंज आ रहा है, ठीक है ना, उसको डिटेक्ट करते हैं हमारे डेंड्राइट्स, ठीक है ना, डेंड्राइट्स मतलब बाहर से कोई भी इंफॉर्मेशन को डेंड्राइट लेंगे और डेंड्राइट यहाँ पर आ करके इन निसेल्स ग्रेन्यूल को एक्टिवेट कर देंगे। निसेल्स ग्रेन्यूल की मदद से सेल बॉडी कोई भी फैसला लेगी और फिर यहाँ पर एक इलेक्ट्रिकल इंपल्स जनरेट कर देगी। क्या जनरेट कर देगी? एक इलेक्ट्रिकल इंपल्स, ठीक है ना। मतलब अब जो ये NEURON है, ये अपने मैसेज को, ये NEURON अपने मैसेज को किस फॉर्म में भेजेगा? ये अपने मैसेज को भेजेगा इस इलेक्ट्रिकल इंपल्स की फॉर्म में, ठीक है। इससे पहले कि मैं इसके बारे में बताऊं, मैं आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा ज्ञान देना चाहूंगा जिससे कि आप लोगों के लिए ये चीजें आसान हो जाए, और ये मैं इलेवेंथ क्लास से आपको बता रहा हूं, ठीक है। तो देखो भाई, अगर ये एक्सॉन है, ये है एक्सॉन की मेम्ब्रेन, जैसे ऊपर है ऐसे ही नीचे एक मेम्ब्रेन होगी, जैसे ये ऊपर एक मेम्ब्रेन है और ये नीचे एक मेम्ब्रेन है, ठीक है ना। अच्छा, तो इधर में आयंस मौजूद होते हैं। क्या मौजूद होते हैं? आयंस, आयंस, आयंस मौजूद होते हैं, ठीक है ना। अच्छा, टेंथ क्लास की फिजिक्स में आपने पढ़ लिया होगा कि इलेक्ट्रिसिटी क्या होती है। इलेक्ट्रिसिटी आपने टर्म वन एग्जाम में पढ़ा होगा, टर्म वन का जो सिलेबस है उसमें आपने पढ़ा होगा। तो इलेक्ट्रिसिटी क्या होती है? Is a form of energy. ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी क्या एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है जो कि कैसे जनरेट होती है? By the motion of charge particle. जब आपका कोई भी चार्ज पार्टिकल क्या करेगा, मूव करेगा, तभी आप क्या जनरेट हो जाएगी, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो जाएगी। तो होता क्या है, जैसे ही कोई भी मैसेज यहाँ से ये आपका जो सेल बॉडी है कोई भी डिसीजन लेके यहाँ से भेजता है, ठीक है ना, कोई भी मैसेज ये आगे कन्वे करेगा, तो जैसे ही यहाँ पे कोई भी मैसेज आएगा तो इन आयंस में मूवमेंट शुरू हो जाएगी, ये आयंस अंदर बाहर मूव करेंगे, ठीक है ना, आयंस में क्या शुरू हो जाएगी, मूवमेंट शुरू हो जाएगी, आयंस में मूवमेंट शुरू हो जाएगी। देखो मैंने क्या बोला अभी, वर्ड क्या बोला मैंने, आयंस में मूवमेंट, आयन में क्या शुरू हो गई, मूवमेंट शुरू हो गई। अब जब आयन में मूवमेंट शुरू हो गई मतलब आयन क्या होते हैं आपके, चार्ज पार्टिकल, और चार्ज पार्टिकल में क्या हो गई, मूवमेंट, मतलब मोशन हो गई, तो क्या जनरेट हो जाएगी, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो जाएगी। तो सीधी सी बात है, एक्सॉन में जो भी मैसेज ट्रांसफर हो रहा होता है वो कौन सी फॉर्म में ट्रांसफर हो रहा होता है, इलेक्ट्रिकल इंपल्स में। बस इतना ही जान लो अभी आप कि इलेक्ट्रिकल इंपल्स कैसे जनरेट हुआ यहाँ पे, ठीक है ना, इलेक्ट्रिसिटी मतलब बिजली कैसे पैदा हुई। और आपको अब मैं एक अमेजिंग फैक्ट बताता हूँ, मैंने ऐसे ही कहीं पढ़ लिया मैगजीन वगैरह में। तो अमेजिंग फैक्ट क्या है, हमारी बॉडी में इतनी इलेक्ट्रिसिटी है टोटल, हमारी पूरी बॉडी में इतनी टोटल इलेक्ट्रिसिटी है कि हम एक इलेक्ट्रिक बल्ब को जला सकते हैं। किसको जला सकते हैं भाई, इलेक्ट्रिक बल्ब को क्या कर सकते हैं, जला सकते हैं। इतनी ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी हमारे अंदर है, ठीक है। आई होप आपको ये पसंद आया होगा। और इलेक्ट्रिसिटी कैसे पैदा होती है ये मैंने आपको थोड़ी सी फिजिक्स से यहाँ बता दिया है, ठीक है। और ये क्या हो गया, यहाँ पे आयन की मूवमेंट शुरू हो गई है। और इलेवेंथ क्लास में आप इस टॉपिक को इस तरह से पढ़ेंगे, एक्शन पोटेंशियल। क्या पढ़ेंगे, एक्शन पोटेंशियल के नाम से पढ़ेंगे इलेवेंथ क्लास की बायोलॉजी में। खैर फिलहाल आपको यहाँ इतना तो पता चल गया कि इलेक्ट्रिसिटी कैसे पैदा होती है और ये चार्ज पार्टिकल कब मूव करते हैं। जैसे ही कोई भी मैसेज आ रहा होगा कहाँ से, सेल बॉडी की तरफ से, तभी एक्सॉन में क्या जनरेट हो जाएगी, इलेक्ट्रिकल इंपल्स जनरेट हो जाएगा। और ये इलेक्ट्रिकल इंपल्स एक्सॉन से होता हुआ कहाँ जाएगा, नर्व एंडिंग तक जाएगा। अच्छा, अब आपके घर में भी वायर्स होंगे, आपके घर में इलेक्ट्रिक वायर्स होंगे, इलेक्ट्रिक वायर्स है ना। इन इलेक्ट्रिक वायर्स के ऊपर कुछ प्लास्टिक कोटिंग चढ़ी हुई होती है कि नहीं चढ़ी हुई होती है? इनके ऊपर कुछ प्लास्टिक कोटिंग चढ़ी हुई होती है ना, आपने ध्यान दिया हो अगर। हाँ जी सर, चढ़ी हुई होती है, चलो आपको पता है। अब ये वायर के ऊपर कुछ इंसुलेटर क्यों चढ़े हुए होते हैं?
एक तो इसलिए जिससे कि आपको करंट ना लग जाए, दूसरा इसलिए जिससे कि इसका जो चार्ज का जो फ्लो है वो एक ही डायरेक्शन में हो पाए, ठीक है ना, इधर उधर ना भाग जाए चार्ज, ठीक है ना, किसी और आयोनिक सबस्टांस के कांटेक्ट में आकर के। तो ऐसा ही यहाँ पर भी होता है। ये जो एक्सॉन है इसको आप एक इलेक्ट्रिक वायर ही समझे जिसके थ्रू इलेक्ट्रिसिटी पास हो रही है, और इसके ऊपर एक कवरिंग यहाँ पर मिल रही है जिसको हम बोलते हैं माइलिनेटेड शीथ। क्या बोलते हैं? माइलिनेटेड शीथ बोलते हैं। शीथ मतलब कवरिंग, ओके। हाँ जी, तो इसके ऊपर एक माइलिनेटेड शीथ मिलता है, और इस माइलिनेटेड शीथ को कौन बनाता है? ये सेल, ये जो सेल है यहाँ पे, और इस सेल का नाम है स्वान सेल, ठीक है ना। क्या नाम है इसका? स्वान सेल, जो कि आप यहाँ देख सकते हैं, ठीक है ना। तो स्वान सेल क्या काम करती है? माइलिन शीथ बनाती है। इस माइलिन शीथ के बेसिस पर NEURON के ना दो टाइप हो जाते हैं, एक तो हो गया आपके माइलिनेटेड NEURON और एक हो जाएँगे आपके नॉन माइलिनेटेड NEURON. तो दो तरह के NEURON हो जाएँगे। ये आपके लिए क्या है? एक्स्ट्रा है, ठीक है जी, आप इसको याद रखें। अच्छा जी, तो आपको एक्सॉन के बारे में पता चल गया और कैसे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है आपको ये भी पता चल गया है, है ना। सब चीज आपके सामने मैं क्लियर करके दे रहा हूं यहाँ पर। और इसके बाद बात करते हैं जो लास्ट में यहाँ रह जाता है आपका ये नर्व एंडिंग वाला हिस्सा, इसके बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है ना। नर्व एंडिंग्स क्या काम करती हैं। अच्छा जी, तो सुनिए, ध्यान से सुनिएगा मेरी बातों को। तो जो भी ये नर्व इंपल्स आ रही है, है ना, जो भी नर्व इंपल्स का इनिशिएशन हुआ है उसके रेस्पॉन्स में एक्सटर्नल स्टिमुलाई को मैसेज भेजता है। मतलब अब जो भी यहाँ से मैसेज आया है, प्रोसेसिंग हुआ है, जो भी ये मैसेज यहाँ ट्रांसफर हो रहा है, उसके बाद ये बाहर एनवायरनमेंट को या फिर किसी दूसरे NEURON को या फिर किसी मसल को, देखिए मैंने क्या क्या बोला, या तो ये नर्व एंडिंग के थ्रू मैसेज कहाँ कहाँ जाएगा, या तो ये जाएगा किसी मसल के पास, ये ना, किसी मसल के पास जाएगा या तो ये, या फिर ये जाएगा किसी दूसरे NEURON के पास, ये क्या भेज देगा, इस नर्व इंपल्स को भेज देगा, ठीक है ना, किसी दूसरी nerve cell के पास भेज देगा। तो दो ही जगह पे जो नर्व एंडिंग है वो अपने मैसेज को भेजेगी, कहाँ पे, या तो मसल के पास या फिर nerve cell के पास। मसल के पास भेजेगी तो सीधी सी बात है मसल क्या करेगी, मूवमेंट करेगी और क्या देगी, रेस्पॉन्स देगी आउटर एनवायरनमेंट को। और अगर वो मसल बहुत ज्यादा दूर है तो एक NEURON से फिर दूसरे NEURON पे, फिर तीसरे NEURON पे ऐसे मैसेज चलता रहेगा और पहुंच जाएगा लास्टली मसल के पास, ठीक है ना। इस तरह से होगा काम।
देखो बहुत ज्यादा डिटेल में था ये, है ना, nerve cell मैंने आपको बहुत अच्छे से बता दिया है यहाँ पर, और आई होप आपको यहाँ तक समझ में आया होगा। अगर कोई डाउट रह जाता है तो जरूर कमेंट में डाल देना, क्योंकि आप टेंथ क्लास में हो, हो सकता है आपके माइंड से कुछ चीजें ओवर जा रही हों, लेकिन मैंने बहुत इजी के साथ समझाया है और आप लोग बहुत ही ज्यादा स्मार्ट हैं, तो मैं ऐसी उम्मीद रखता हूं कि आपको जो भी मैंने पढ़ाया है ये सब कुछ अच्छे से समझ में आ रहा होगा। ठीक है जी। अच्छा चलो आगे बात करते हैं। अब नेक्स्ट हम बात करेंगे आपके nerve cell के टाइप की, और ये भी टोटली आपके लिए एक्स्ट्रा है, ठीक है। और बस आपकी नॉलेज को बूस्ट कर रहा हूं मैं, जिससे कि आपकी बुद्धि में सब कुछ बैठ जाए, ठीक है ना। ज्यादा मैं डिटेल में पढ़ाऊंगा नहीं, लेकिन फिर भी आपको पता होना चाहिए। तो देखो भाई, nerve cell के आपके चार टाइप होते हैं। हम्म, देखो क्या होता है। एक तो होता है एनएक्सोनिक NEURON, इसके अंदर क्या नहीं होता है, कोई भी एक्सॉन नहीं होता है। इस तरह के NEURON में क्या नहीं होगा, कोई भी एक्सॉन नहीं होगा, ठीक है ना। और यूनिपोलर में क्या होता है, यूनिपोलर में आपका ये जो मैंने डायग्राम बना रखा है, इसको कुछ जगह पे सूडो यूनिपोलर लिख रखा है। सूडो यूनिपोलर, सूडो यूनिपोलर का मतलब है फॉल्स यूनिपोलर, ठीक है ना। हालांकि यूनिपोलर कुछ बुक्स में इस तरह से बना रखा है, ये रही आपकी सेल बॉडी और ये रहा आपका, ये रही नर्व एंड, इस तरह से बना रखा है, ठीक है ना। इस तरह से बना रखा होगा यूनिपोलर। तो ये भी यूनिपोलर है और ये सूडो यूनिपोलर है, ठीक है। अच्छा, इसमें क्या होता है, ये रही बहुत सारी नर्व एंडिंग है, ठीक है ना, नर्व एंडिंग, ठीक है ना। और एक तरफ से आपके मैसेज आ रहे हैं और जा रहे हैं, बस इतना है। मतलब एक ही फंक्शन करेगा। यूनिपोलर कितनी फंक्शन करेगा, एक ही फंक्शन कर सकता है, इसके अंदर एक ही फंक्शन होते हैं। इसके बाद बात करते हैं बाईपोलर की। बाईपोलर में दो पोलैरिटी है, यहाँ पे सेल बॉडी बीच में आ जाता है। यहाँ पर अगर एक तरफ से मैसेज आ रहे हैं तो इसको कन्वे करने के लिए सेल बॉडी का रोल होता है, फिर इधर से चले जाते हैं। और यूनिपोलर में सेल बॉडी का रोल कम होता है या फिर नहीं होता है। लेकिन सर जो आपने चौथा टाइप है वो तो बताया नहीं, तो देखो भाई चौथा टाइप होता है मल्टीपोलर। कौन सा होता है, मल्टीपोलर, ठीक है ना, मल्टीपोलर होता है चौथा। और अभी अभी जो मैंने आपको बताया ना, मल्टी, अभी अभी जो मैंने आपको बताया था जस्ट इससे पहले, ये क्या था, ये मल्टीपोलर टाइप का NEURON था जो अलग अलग डायरेक्शन से, अलग अलग डायरेक्शन से क्या कर सकता है, मैसेज को ले सकता है और फिर उसको कन्वे करेगा। मतलब कि मैनी फंक्शन ये कर सकता है एक साथ में, ठीक है ना। अच्छा जी, इसके अंदर मैनी फंक्शन मौजूद होते हैं, मैनी प्रोसेसेस। इसके बाद बात करते हैं टाइप ऑफ NEURON खत्म हो गया है। यहाँ पर आपको बस डायग्राम दिखाना था, आप इस डायग्राम को ही ध्यान में रखें, इतना ही काफी है आपके लिए इस उम्र में। अच्छा, इसके बाद बात करते हैं कॉन्सेप्ट ऑफ SYNAPSE की। सर आपने जो एक बात बताई थी ना कि एक NEURON से दूसरे NEURON में मैसेज जाएगा, फिर तीसरे में जाएगा, फिर चौथे में, सर ये जाता कैसे है एक NEURON से दूसरे NEURON में? तो देखो भाई ये जाता बहुत ही आसानी से है और ये जिस कॉन्सेप्ट से जा रहा है उसको ही हम SYNAPSE बोलते हैं। तो देखो भाई SYNAPSE क्या होता है, तो जो भी आपकी ये नर्व इंपल्स है, ठीक है ना, जो भी क्या है ये नर्व इंपल्स है।
जो भी ये नर्व इंपल्स है, है ना, वो ट्रांसफर होती हैं कहाँ से कहाँ तक, एक NEURON से दूसरे NEURON तक, किसके द्वारा, एक जंक्शन के द्वारा। और इसी जंक्शन को क्या बोलते हैं हम, SYNAPSE बोलते हैं, ठीक है ना। याद रखिएगा आप लोग, इसी जंक्शन को क्या बोलते हैं हम, SYNAPSE बोलते हैं। तो जंक्शन मतलब जोड़, कहीं पे तो ये NEURON मिल रहे होंगे आपस में आके, उसी को हम क्या बोलेंगे, SYNAPSE बोलेंगे। तो synapse is formed by the membranes. SYNAPSE कैसे फॉर्म होता है, मेम्ब्रेन से फॉर्म होता है। कौन कौन सी दो मेम्ब्रेन, एक तो प्री सिनेप्टिक NEURON है ना, और एक पोस्ट सिनेप्टिक NEURON के मेम्ब्रेन से बनता है। अब ये जो NEURON है इनके बीच में कोई गैप मिल भी सकता है या फिर नहीं भी मिल सकता है, इनके बीच में कोई गैप मिल भी सकता है और नहीं भी मिल सकता है, ठीक है ना। और इसी गैप को हम बोलते हैं सिनेप्टिक क्लेफ्ट। क्या बोलते हैं भाई, इसी गैप को हम बोलते हैं सिनेप्टिक क्लेफ्ट बोलते हैं। इस चीज को आपने याद रखना है। सर थियरी समझ में नहीं आती, आप ना डायग्राम दिखाया करो। तो देखो भाई इंसानों डायग्राम देखो, देखो भाई यहाँ पे आप लोग डायग्राम देख सकते हैं, ठीक है ना। अच्छा जी, तो डायग्राम यहाँ पे आपको क्लियरली दिख रहा है और आप अंदाजा लगा ही सकते हैं यहाँ पर ये देख करके। तो देखो भाई सबसे पहले यहाँ पे बात हो रही है, ओहो सॉरी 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 सॉरी, ये हमारे गुप्त बातें बाहर कैसे आ गई अभी। <laughs> अच्छा जी, तो देखो ये है एक्सोन है यहाँ पर, और एक्सोन के थ्रू जब यहाँ पे नर्व एंडिंग, ये देखो ना नर्व एंडिंग, ठीक है बच्चों, ये जो लास्ट में एक्सोन के बाद यहाँ पर ये जो नर्व एंडिंग बढ़ती है ना, ये ऐसे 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 कोई भी NEURON है उसके लास्ट में नर्व एंडिंग आती नहीं, तो जैसे यहाँ तक क्या होता है आपका एक्सोन होता है, और एक्सोन के बाद यहाँ पर क्या जाती है, नर्व एंडिंग जाती नहीं जाती, बहुत सारी बढ़ जाती है। तो मैंने एक नर्व एंडिंग को यहाँ पर दिखा रखा है, ठीक है ना, खोल के आप देख सकते हैं यहाँ पर नीचे, ठीक है ना, एक नर्व एंडिंग को हम यहाँ देख रहे हैं। अच्छा जी, तो यहाँ है एक्सोन, और एक्सोन का जो टर्मिनल है इसको बोलते हैं एक्सोन का टर्मिनल। टर्मिनल मतलब होता है लास्ट वाला जो हिस्सा है, एक्सोन का जो लास्ट वाला हिस्सा वो यहाँ पे खत्म हो रहा है। इसके बाद शुरू हो जाती है आपकी नर्व एंडिंग। तो देखो भाई यहाँ से जो भी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो रही है, मतलब इलेक्ट्रिसिटी कैसे जनरेट हो रही थी, अभी मैंने आपको बताया था ना इलेक्ट्रिसिटी कैसे कैसे जनरेट हो रही थी भाई, जब आयंस अंदर बाहर कर रहे थे, है ना, और जब आयंस अपनी मूवमेंट थे तभी तो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो रही थी। तो वो इलेक्ट्रिसिटी वहां से आते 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 यहाँ तक आपका आ गई। अब इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पर आने के बाद नर्व एंडिंग तक आ जाती है। इस नर्व एंडिंग में कुछ वेसिकल्स होते हैं। क्या होते हैं? वेसिकल। इन वेसिकल का डायमीटर 50 नैनोमीटर होता है। किसका डायमीटर? वेसिकल्स का। आई होप आपको वेसिकल्स के बारे में पता होगा, नाइन्थ क्लास में सेल वाले चैप्टर में हमने वेसिकल्स पढ़े थे। अगर नहीं पता है तो बता देता हूँ वेसिकल्स क्या होते हैं। बबल लाइक स्ट्रक्चर को हम क्या बोलते हैं? वेसिकल बोलते हैं। बबल लाइक स्ट्रक्चर को क्या बोलते हैं? वेसिकल बोलते हैं। अच्छा, अब इन वेसिकल्स के अंदर कुछ केमिकल्स बनने शुरू हो जाते हैं। मतलब जब भी यहाँ से कोई भी नर्व इंपल्स आएगा, जब भी एक्सॉन के थ्रू कोई भी क्या आ रहा है, नर्व इंपल्स आ रहा है, तो ये नर्व इंपल्स यहाँ पर इन न्यूरोट्रांसमीटर्स को, ये क्या है अंदर, ये है भाई न्यूरोट्रांसमीटर्स। अरे लिख रहा होगा, नहीं लिख रहा है इधर में, हाँ जी देखो यहाँ पर ये है ना, ये बोल रहे हैं यहाँ पे न्यूरोट्रांसमीटर्स। देखो आप इन वेसिकल्स के अंदर यहाँ क्या आ गए, ये है न्यूरोट्रांसमीटर्स। किसके अंदर, इन वेसिकल्स के अंदर, इन वेसिकल्स के अंदर, ठीक है ना, आपको वेसिकल दिख रहे होंगी। अच्छा, तो इन वेसिकल्स के अंदर न्यूरोट्रांसमीटर्स आ जाता है। न्यूरोट्रांसमीटर्स सर होते क्या है ये बताओ ना, तो भाई न्यूरोट्रांसमीटर एक स्पेशल केमिकल्स होते हैं, ठीक है ना, क्या होता है, स्पेशल केमिकल्स होते हैं। और ये ही केमिकल्स, स्पेशल बोला था सर आपने, स्पेशल नहीं लिखा। और ये जो स्पेशल केमिकल्स हैं इन्हीं को हम न्यूरोट्रांसमीटर्स बोलते हैं, जो कि हेल्प करते हैं नर्व इंपल्स के ट्रांसफर में, इन नर्व इंपल्स को ट्रांसफर होने में, कहां से कहां तक, एक NEURON से दूसरे NEURON में ट्रांसफर होने में कौन हेल्प करता है, ये न्यूरोट्रांसमीटर्स हेल्प करते हैं। सर कुछ एग्जाम्पल तो बच्चों सुन लो भाई, एग्जाम्पल क्या क्या है। एक तो है डोपामाइन, आपने नाम जरूर सुना होगा डोपामाइन, और एक एग्जाम्पल है एसिटाइल कोलिन, एसिटाइल कोलिन, ठीक है ना। मैंने आपको दो एग्जाम्पल बता दिए हैं, ज्यादा ज्ञान नहीं दूंगा नहीं तो उल्टियां कर जाओगे, ठीक है। अच्छा, तो ये जो केमिकल मैसेंजर है ये जनरेट कैसे हुए, ये जनरेट हुए जब पीछे से कोई भी नर्व इंपल्स आ रहा होगा, तब जाकर के आपकी जो नर्व एंडिंग है यहाँ पर केमिकल्स वेसिकल्स की मदद से ट्रांसफर हो जाएंगे, ठीक है ना, एक सेल से दूसरी सेल में। अच्छा, मैंने आपको पढ़ाया होगा कभी जिंदगी में कि सेल के अंदर से कोई चीज अगर बाहर जा रही होती है तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं एक्सोसाइटोसिस। क्या बोलते हैं, एक्सोसाइटोसिस। अब ये जाती कैसे, देखो भाई, अगर किसी सेल के अंदर कोई वेसिकल है तो ये वेसिकल आके सेल मेम्ब्रेन से फ्यूज हो जाएगी, और सेल मेम्ब्रेन से फ्यूज होकर के इसके अंदर जो भी माल मसाला या फिर जो भी इसका अंदर जो भी कंपोनेंट होंगे वो सब चीज कहाँ जाएंगी, बाहर आ जाएंगी। और इसी प्रोसेस को हम एक्सोसाइटोसिस बोलते हैं। ऐसा मैं आपको पढ़ा चुका था। ओके, ये सब चीजें आपको याद रखनी है जो मैं बता रहा हूं, ठीक है। अच्छा जी, अब बात करते हैं इसके आगे। तो ये न्यूरोट्रांसमीटर्स कहाँ गए, बीच में एक गैप है वहां पर आ गए, और इन गैप को क्या बोलते हैं हम, इस गैप को हम क्या बोलते हैं, इस गैप को अभी बताया था ना, इस गैप को क्या बोलते हैं हम, सिनेप्टिक क्लेफ्ट बोलते हैं। तो आई होप आपको यहाँ तो पता चल गया होगा सिनेप्टिक क्लेफ्ट क्या है, ठीक है। तो ये था पहला NEURON, और यहाँ पर अब शुरू हो जाता है दूसरा NEURON। और ये दूसरे NEURON का कौन सा हिस्सा है, ये दूसरे NEURON का डेंड्राइट वाला हिस्सा है, डेंड्राइट, ठीक है ना। और ये पुराने NEURON का कौन सा वाला हिस्सा था, ये था आपका नर्व एंडिंग। कौन सा था, नर्व एंडिंग।
ये था आपका नर्व एंडिंग, ठीक है जी। अच्छा, तो नर्व एंडिंग आपको पता चल गया और डेंड्राइट है दूसरे का, तो मतलब कि SYNAPSE किस किस के बीच में फॉर्म होता है, कौन कौन से पार्ट ऑफ NEURON के बीच में, तो ये फॉर्म होता है एक तो पहले NEURON का नर्व एंडिंग और दूसरे NEURON का डेंड्राइट, इन दोनों के बीच में फॉर्म होता है, ठीक है ना। अच्छा, अब पहले NEURON का जो नर्व एंडिंग है उसकी मेम्ब्रेन को हमने क्या बोल दिया, प्री सिनेप्टिक मेम्ब्रेन, और जो दूसरे NEURON की मेम्ब्रेन है उसको हमने बोल दिया पोस्ट सिनेप्टिक मेम्ब्रेन। पोस्ट मतलब बाद वाले, ये बाद वाला है मतलब दूसरा है, ये पहला है तो प्री, ठीक है ना। अच्छा, अब बीच में जो ये गैप है इसको हम बोलते हैं सिनेप्टिक क्लेफ्ट, और यहाँ पर आकर ये केमिकल्स रिलीज हो जाते हैं। ये केमिकल्स रिलीज हो गए, इन केमिकल्स को क्या बोलते हैं, मैंने अभी बताया था, इन केमिकल्स को हम बोलते हैं न्यूरोट्रांसमीटर्स, ठीक है ना। अब ये केमिकल्स यहाँ देखो कुछ ना रिसेप्टर मौजूद हैं, क्या मौजूद है, रिसेप्टर। इस डेंड्राइट में कुछ रिसेप्टर मौजूद है, वहां पर आकर ये क्या कर जाएंगे, बाइंड कर जाएंगे। यहाँ पर आकर क्या कर गए, ये बाइंड कर गए। तो यहाँ पर आकर के क्या कर गए भाई, बाइंड कर गए। और जब ये यहाँ पर आकर बाइंड करेंगे तो इन रिसेप्टर को कोई मैसेज मिल जाएगा और फिर से वही प्रोसेस चलेगी जो मैंने आपको अभी बताई थी, ठीक है ना। जब इनको कोई मैसेज मिल जाएगा तो फिर से वही प्रोसेस चल जाएगी भाई। अरे भाई एक मिनट, ये कचरा साफ कर देते हैं। हाँ जी, तो फिर से उनको वही, अ, चीजें होने लग जाएंगी यहाँ पे जो मैंने बताई थी। हम्म, यहाँ से कोई मैसेज आएगा, फिर निसल्स ग्रैन्यूल की मदद से दोबारा से इलेक्ट्रिकल इंपल्स जनरेट होगा दूसरे NEURON में, और फिर ऐसे ही मैसेज ट्रांसफर हो जाएगा जैसे मैंने यहाँ पे बताया था। क्लियर है जी? अच्छा ठीक है भाई, यहाँ तक आपको सब कुछ पता चल चुका है, ठीक है ना, यहाँ तक आपको सब कुछ पता चल गया है। अब देखो, मतलब आपको SYNAPSE के बारे में पूरा ज्ञान हो चुका है, ठीक है ना। SYNAPSE क्या होता है, तो SYNAPSE में आपकी दो मेम्ब्रेन होती हैं, एक तो पहले NEURON की जो मैसेज लेकर आया है और एक दूसरा मेम्ब्रेन जो इस मैसेज को लेकर के जाएगा, ठीक है ना। अच्छा, ये रिसेप्टर्स क्या होते हैं, ये रिसेप्टर भाई प्रोटीन होते हैं। क्या होते हैं, प्रोटीन। प्रोटीन से बने हुए रिसेप्टर होते हैं। आपने सेल मेम्ब्रेन पढ़ी होगी, सेल मेम्ब्रेन में आ, आपने पढ़ा होगा नाइन्थ क्लास में भी मैंने पढ़ाया था। यहाँ पे इस बीच में मेम्ब्रेन होती है नहीं होती है, जिसको हम स्पेशल चैनल बोलते हैं। अब काम में आ रहा है ना वो चैनल, है ना, ये है वो प्रोटीन, तो ये ही है वो प्रोटीन, ठीक है, मैंने आपको बताया था इसके बारे में। अच्छा, इसके बाद आगे बात करते हैं और मैं बताता हूँ आपको NEURON के कितने टाइप होते हैं, ठीक है ना, on the basis of SYNAPSE। मतलब कि SYNAPSE के मैं आपको टाइप बता रहा हूँ कि SYNAPSE कितने तरह के होते हैं। देखो भाई, SYNAPSE दो तरह के होते हैं, एक होता है इलेक्ट्रिकल SYNAPSE, एक होता है केमिकल SYNAPSE। देखो यहाँ पर मैंने जिसका जिक्र किया था वो था यहाँ पर केमिकल। यहाँ पर मैंने किसका जिक्र किया था, केमिकल का जिक्र किया था। अब जिस SYNAPSE में केमिकल्स के थ्रू ट्रांसफर हो रहा हो, ऐसे SYNAPSE को हम बोल देंगे केमिकल SYNAPSE, मतलब कि न्यूरोट्रांसमीटर्स की मदद से क्या हो रहा हो, ट्रांसफर हो रहा हो। और जिसमें बिना केमिकल के ट्रांसमिशन हो रहा हो, मतलब कि यहां से सीधा इलेक्ट्रिसिटी कहां पास हो जाए, अगर अगर इलेक्ट्रिसिटी सीधा पास हो जाए कहाँ से कहाँ तक भाई, एक NEURON से दूसरे में यहाँ ऐसे सीधा निकल जाए, मतलब कि बिना केमिकल्स के ट्रांसफर हो जाए, है ना भाई, बिना केमिकल्स की मदद के कोई भी नर्व इंपल्स एक NEURON से दूसरे में ट्रांसफर हो जाए सीधा, है ना, सीधा ट्रांसफर हो जाए। तो यहाँ से तो आ ही रही थी पहले से, इलेक्ट्रिसिटी आ रही थी यहाँ से पहले से, और वो इलेक्ट्रिसिटी बिना केमिकल में बदले सीधा यहीं ट्रांसफर हो जाए, तो ऐसे SYNAPSE को हम बोलते हैं इलेक्ट्रिकल SYNAPSE। और ऐसे इलेक्ट्रिकल SYNAPSE में बिल्कुल भी जरूरत नहीं होती है किसकी, सिनेप्टिक क्लेफ्ट की। यहाँ पर किसी जरूरत नहीं पड़ेगी, सिनेप्टिक क्लेफ्ट की कोई भी जरूरत नहीं पड़ेगी। और यहाँ पर किस जरूरत पड़ जाती है, यहाँ पर हमें जरूरत पड़ जाती है सिनेप्टिक क्लेफ्ट की। अब सिनेप्टिक क्लेफ्ट, सिनेप्टिक जो क्लेफ्ट है ये एक तरह का गैप ही तो है। तो कहने का मतलब इलेक्ट्रिकल SYNAPSE में क्या नहीं होता, कोई भी गैप नहीं होता। और जब कोई भी गैप नहीं होगा तो हम क्या बोलेंगे उसको, क्लोजली एसोसिएटेड, क्लोजली एसोसिएटेड। तो यहाँ पर क्लोजली क्या होगा, एसोसिएशन होगा, मतलब दो NEURON के आपस में क्या होगा, बहुत ज्यादा पास पास में वो हमें दिखेंगे। आई होप आपको यहाँ तक SYNAPSE का कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा और इससे ज्यादा आपको जानने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। इतना अगर आपने जान लिया तो आप अपने बोर्ड एग्जाम में फोड़ के आ जाओगे कुछ भी, ठीक है। ओके जी, अब बात करते हैं इससे आगे, SYNAPSE हमने पढ़ा दिया है, ठीक है जी। अब हम बात करते हैं इसके आगे नेक्स्ट स्लाइड में, और वहाँ हम बात करेंगे आपके सामने कुछ एनसीईआरटी में, आपकी बुक जो एनसीईआरटी है इसमें कुछ पॉइंट्स दे रखे हैं। जैसे कि पहले तो ये फिगर देखिए 7.1, और इसमें आइडेंटिफाई करके बताओ कौन सा पार्ट क्या काम करता है। तो क्वेश्चन इसने दे रखे हैं इन थियरी में ही, मतलब थियरी के अंदर में ही कुछ क्वेश्चन इसने दे रखे हैं। पहला क्वेश्चन था वेयर लुक एट फिगर 7.1 ए, ये जो फिगर है आप इसको देखिए ध्यान से, इसका ए वाला हिस्सा मतलब इस NEURON को देखिए और उन पार्ट को बताइए जो ये ये काम करते हैं। जो पहला काम इसने बताया था where information is acquired, information को कौन से हिस्से से अंदर लिया जाता है, तो ये डेंड्राइट ही है। तो पहले का आंसर क्या हो जाता है, डेंड्राइट हो जाता है। फर्स्ट का आंसर क्या होगा, डेंड्राइट, ठीक है ना। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन इसने क्या दे रखा है, second question is through which information travels as an electrical impulse. Electrical impulse की फॉर्म में कहाँ से चीजें ट्रांसफर होती है। देखो भाई यहाँ से ये कौन सी फॉर्म में ट्रांसफर होता है, ये ट्रांसफर होता है आपका इलेक्ट्रिकल इंपल्स की फॉर्म में, ठीक है ना। और इस हिस्से को क्या बोलते हैं हम, इस हिस्से को हम बोलते हैं एक्सॉन। एक्सॉन से ही तो हो रहा था इलेक्ट्रिसिटी की फॉर्म में, और मैंने आपको बताया भी था कि इलेक्ट्रिसिटी कैसे जनरेट होती है। तो मतलब कि आपको किसी को भी एक्सप्लेन करना आना चाहिए कि इलेक्ट्रिसिटी बनी तो बनी कैसे। पढ़ तो हर कोई लेगा, लेकिन पढ़ाने वाले नॉलेज भी तो होनी चाहिए आपके पास, ठीक है ना।
आप मार्क्स भी लेके जाओगे, कोई बड़ी बात नहीं, लेकिन आप किसी को समझा पाओ, that is called real knowledge, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं next, where this impulse must be converted to chemical signal. अब जो ये इंपल्स है उसको केमिकल सिग्नल में कहाँ बदला जाता है, फॉर आउटवर्ड ट्रांसमिशन, बाहर की तरफ भेजने के लिए, ठीक है ना, बाहर की तरफ मतलब यहाँ से बाहर भेजेंगे, एक NEURON से वो बाहर कौन सी जगह से जाएगा, इसी जगह से ही तो जाएगा। अब इस जगह का नाम क्या है, ये है नर्व एंडिंग। तो सीधे इसका आंसर क्या होगा थर्ड का, इसका आंसर हो जाता है आपका नर्व एंडिंग। तो नर्व एंडिंग में ही वापस जाके वो क्या बने थे, केमिकल बने थे नहीं बने थे। और ये सब चीजें मैंने आपको पढ़ाई थी, जस्ट अभी अभी पढ़ाई थी, ठीक है ना, अभी अभी पढ़ाई थी, यहाँ पे पढ़ाई थी, ठीक है ना, कि कैसे इलेक्ट्रिसिटी कहाँ तक आ रही है, एक्सॉन में इलेक्ट्रिसिटी आ रही है, फिर वापस से ये केमिकल्स बन गए और ये केमिकल्स है ना, सब कुछ मैंने यहाँ पे क्लियर किया हुआ है। तो मुझे नहीं लगता इतनी नॉलेज के बाद भी आप कहीं भी अपनी मात खाएँगे। चलो इसके बाद आगे बात करते हैं। अब हम बात करते हैं रिलेफ-, रिफ्लेक्स एक्शन की और reflex arc की, और ये लास्ट टॉपिक है आज का हमारा, ठीक है ना। वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, हम्म, बाकी बातें मैं नेक्स्ट LECTURE में करूँगा, मतलब इसी LECTURE का जो सेकंड पार्ट होगा जिसमें मैं तुम्हें पढ़ाऊँगा ह्यूमन का नर्वस सिस्टम कैसा कैसा है। अच्छा जी, तो सुनिए भाई, रिफ्लेक्स होता क्या है। आपने ऐसे बहुत सारी हरकतें करी होंगी अचानक से बिना सोचे समझे, है ना भाई। आ, जैसे आपको किसी ने पिन चुभो दी या फिर आपका हाथ गलती से किसी हॉट ऑब्जेक्ट को टच कर लेता, तो आप एकदम से बिना सोचे, बिना सोचने में टाइम वेस्ट करे अचानक से ही एक्शन लेते हो, अचानक से क्या ले लेते हो, कोई भी एक्शन ले लेते हो, और उसी एक्शन को हम बोलते हैं रिफ्लेक्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं, रिफ्लेक्स बोलते हैं, ठीक है ना। तो एनवायरनमेंट में अगर कुछ भी चेंज हो रहा है उसके रेस्पॉन्स में अगर आपने कोई सडन एक्शन लिया है उसी को हम क्या बोलते हैं, रिफ्लेक्स एक्शन बोलते हैं। जैसे कि आपके बुक में एक डायग्राम दे रखा है, ठीक है ना, रिफ्लेक्स एक्शन, और मैं आपको यहीं की यहीं ये भी बताऊँ कि reflex arc क्या होता है, ठीक है ना। अच्छा, NEURON, देखो भाई NEURON के बारे में एक और बात आप याद रख लेना, NEURON जो है वो बॉडी की सबसे लॉन्गेस्ट सेल है। हमारी बॉडी की सबसे लॉन्गेस्ट सेल कौन सी है, NEURON है, ठीक है जी, आप ये बात याद रखिएगा। ओके, मान के चलिए आपने किसी हॉट ऑब्जेक्ट को टच कर लिया है बाय अनविलिंगली, बिना सोचे समझे आपने किसी हॉट ऑब्जेक्ट को टच कर दिया, गलती से आपका हाथ किसी हॉट ऑब्जेक्ट से टच हो जाता है, ठीक है ना, हॉट ऑब्जेक्ट से जब आपका हाथ टच हो जाएगा तो आप तुरंत हाथ हटा लोगे, लेकिन ये तुरंत ही क्यों हुआ, इसके पीछे का क्या रीजन है, तो उसको हम थोड़ा सा डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है ना। तो जैसे ही आपका हाथ किसी गर्म ऑब्जेक्ट को टच करता है तो जो सेंसरी NEURON है, देखो भाई मैं आपको दोबारा से बता देता हूं, शायद मैंने पहले ही बताया हो लेकिन दोबारा भी बता रहा हूं। हमारी बॉडी में दो तरह के NEURON होते हैं, एक तो होते हैं सेंसरी NEURON हम्म, कौन सा भाई? सेंसरी NEURON। एक तो होता है सेंसरी NEURON, ठीक है जी, और एक होता है मोटर NEURON। NEURON क्या है इसके बारे में आपको ऑलरेडी बहुत डिटेल में पढ़ा चुका हूं, ठीक है ना। अच्छा, इसके लिए आप ये वाला डायग्राम दोबारा सपोज करें, आपके एनवायरनमेंट में कोई भी चेंज हुआ, इसके बारे में पता कौन लगाता है? हमारे सेंस ऑर्गन। और हमारे सेंस ऑर्गन के पास कौन से NEURON होते हैं? हमारे सेंस ऑर्गन के पास NEURON होते हैं सेंसरी NEURON, ठीक है ना। तो भाई फिर से क्या भाई, इतना तो नहीं होना चाहिए, है ना भाई। हमारे सेंस ऑर्गन में कौन से NEURON होते हैं? सेंसरी NEURON। तो ये जो सेंसरी NEURON है ये ही पता लगाते हैं कि एनवायरनमेंट में क्या चेंज हो रहा है। अब इस एनवायरनमेंट में जो भी चेंज हो रहा है इसके रेस्पॉन्स में आप जो भी मूवमेंट देते हो, अब ये मूवमेंट मसल का काम है, हमारी मसल ही मूवमेंट कराती है। कैसे कैसे मूवमेंट कराती है ये बात मैं अभी थोड़ी देर में करूंगा आपसे, ठीक है। अब मसल जो भी मूवमेंट कर रही है वो किसके कंट्रोल में कर रही है, उसके पीछे कौन सा NEURON है? तो उसके पीछे NEURON है मोटर NEURON। तो हमारी बॉडी में दो ही तरह के NEURON होते हैं, ठीक है ना, दो तरह के NEURON होते हैं। कौन कौन से NEURON हो गए भाई? एक तो हो गया आपका, अ, सेंसरी NEURON, एक हो गया मोटर NEURON। सेंसरी NEURON क्या काम करता है? सेंसरी NEURON एनवायरनमेंट में हुए चेंज को डिटेक्ट करता है, पता लगाता है। और मोटर NEURON इस एनवायरनमेंट में हुए चेंज को जो भी रेस्पॉन्स देना है वो रेस्पॉन्स कौन देगा, वो रेस्पॉन्स देने के पीछे कौन सा NEURON है? मोटर NEURON, ठीक है ना। तो ये बात आपको याद रखनी है। ऐसे ही इस एनवायरनमेंट में अब चेंज हो गया हमारी बॉडी के बाहर, अब देखो हमें, अ, बहुत ज्यादा गर्म महसूस हुआ एकदम से, तो इसको डिटेक्ट किसने किया? सेंसरी NEURON ने डिटेक्ट किया। इसने इस मैसेज को कन्वे किया, मतलब यहां से मैसेज इसने लिया डेंड्राइट की मदद से, और फिर उसी के थ्रू नर्व इंपल्स बनता बनता कहां पहुंच गया? दूसरे NEURON में पहुंच गया। और दूसरे NEURON से ये कहां पहुंच जाता है? ऐसे करते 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 करते, मतलब सेंसरी NEURON की मदद से ये मैसेज कहां आ गया? हमारे नर्वस सिस्टम में। अच्छा जी, हमारे नर्वस सिस्टम के दो हिस्से होते हैं, मैं आपको बता देता हूं अभी, ठीक है ना। हालांकि मैं इसको डिटेल में पढ़ाऊंगा बाद में, लेकिन आपको अभी पता होना चाहिए। हमारे नर्वस सिस्टम के दो हिस्से होते हैं, एक तो होता है सेंट्रल नर्वस सिस्टम, ठीक है ना, सेंट्रल नर्वस सिस्टम होता है, जिसमें कि आता है आपका ब्रेन, ठीक है। आपके सेंट्रल नर्वस सिस्टम के दो हिस्से हैं, एक तो है ब्रेन और एक है स्पाइनल कॉर्ड। इस ब्रेन से निकली हुई क्या है, एक स्पाइनल कॉर्ड है, ठीक है ना। ये हो गया आपका सेंट्रल नर्वस सिस्टम। तो इसके दो हिस्से कौन कौन से हो गए भाई इंसानों, एक तो हो गया ये ब्रेन, ठीक है, और एक क्या हो गया स्पाइनल कॉर्ड। ये दो हिस्से हैं आपके सेंट्रल नर्वस सिस्टम के। अच्छा, यहां से कुछ नर्व्स निकलती हैं, कुछ नर्व्स आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ा होगा, ये नर्व्स किस किस से मिलकर बनी होती हैं, कनेक्टिव टिश्यू और NEURON, है ना, ये आपने पढ़ा होगा। तो ये कुछ नर्व्स यहां से निकल रही हैं और ये बॉडी के किनारे तक जाती हैं। कहां तक? टू पेरीफेरी। कहां तक जाती हैं? बॉडी की पेरीफेरी तक, बॉडी की एक एक किनारे तक जाती हैं, ठीक है ना। बॉडी के कहां तक जाएंगी? उसके पेरीफेरी तक जाएंगी। और ये ही बॉडी का कौन सा सिस्टम बना देंगी? ये हमारी बॉडी का बना देंगी पेरिफेरल नर्वस सिस्टम। तो बॉडी के नर्वस सिस्टम दो हिस्से में हमने डिवाइड कर दी, एक तो सेंट्रल नर्वस सिस्टम और एक डिवाइड कर दिया पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में, ठीक है ना। हालांकि इसको आप पढ़ेंगे नेक्स्ट LECTURE में, ठीक है, यहाँ मैं तुम्हें पढ़ाऊंगा nervous system, central nervous system, peripheral nervous system, ये बाद की बात है हमारी, ठीक है। अच्छा, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम, तो ये जो रिफ्लेक्स एक्शन है, इसमें जो ये NEURON पार्टिसिपेट कर रहे हैं वो देखो कहां से आ रहे हैं। एक तो हमारे पेरीफेरी से आ रहे हैं, बॉडी किनारे से आते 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 कहां तक पहुंच रहे हैं, ये पहुंच रहे हैं हमारे नर्वस सिस्टम के स्पाइनल कॉर्ड तक। स्पाइनल कॉर्ड किसका हिस्सा है? सीएनएस का, मतलब कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम का। अच्छा जी, एक बात और लास्टली आप ध्यान से सुन लीजिए यहाँ पे आज के LECTURE में एक्स्ट्रा बात जो ये है, ये जो बाहर एक मैटर मिल रहा है इसको हम बोलते हैं व्हाइट मैटर। क्या बोलते हैं? व्हाइट मैटर बोलते हैं, ठीक है ना। और अंदर जो मैटर मिल रहा है इसको हम बोलते हैं ग्रे मैटर। क्या बोलते हैं भाई? ग्रे मैटर, ठीक है ना, इसको हम बोलते हैं ग्रे मैटर। ये एकदम उल्टा होता है किसकी? ब्रेन की। अगर आप ब्रेन को कट करके देखेंगे, ब्रेन को अगर आपने कट किया और उसको अंदर से देखा तो ब्रेन में आपको देखने को मिलेगा कि बाहर की तरफ तो क्या मिल रहा है? ग्रे मैटर मिल रहा है, ठीक है ना। बाहर की तरफ क्या मिल रहा है आपको?
ग्रे मैटर मिल रहा है, ठीक है। ये कौन सा मैटर मिल जाएगा ब्रेन में बाहर? ग्रे मैटर। और अंदर कौन सा मिल जाएगा? व्हाइट मैटर, ठीक है ना, व्हाइट मैटर और ये ग्रे मैटर। मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ, ठीक है ना, स्पेस का प्रॉब्लम है थोड़ा सा, तो आपको इस बात को ध्यान रखना है कि मैं ऐसा क्यों लिख रहा हूँ। अब देखो ग्रे मैटर में क्या होता है, ग्रे मैटर और व्हाइट मैटर क्या है सर, ये तो हमने कोई सुना नहीं। देखो ग्रे मैटर बस कुछ नहीं है, ग्रे मैटर में आपको एक चीज ज्यादा मिलेगी, यहाँ पर सेल बॉडी ज्यादा मिलेगी और जो आपका एक्सॉन है, एक्सॉन वो कम मिलेगा। व्हाइट मैटर में क्या होगा, व्हाइट मैटर में आपका सेल बॉडी कम मिलेगी और सेल बॉडी कम मिलेगी और एक्सॉन ज्यादा मिलेगा। ये आपको याद रखना है, ये मैंने आपको डिफरेंस बता दिया है छोटा सा कि व्हाइट मैटर ग्रे मैटर क्या होता है। कुछ नहीं है, देखो ब्रेन में क्या होता है, ब्रेन में जो आपका उल्टा केस है, मतलब ब्रेन के केस में क्या होगा, पेरीफेरी पे सेल बॉडी ज्यादा मिलेंगी और एक्सॉन अंदर की तरफ मिलेंगे, ठीक है ना। और इसके केस में क्या है, इसके केस में सेल बॉडी अंदर मिल रही है, ठीक है ना, देखो सेल बॉडी अंदर मिल रही है और जो एक्सॉन है वो कहाँ मिल रहे हैं, बाहर मिल रहे हैं। थोड़े से इसमें भी मिल रहे हैं, वो मैंने लिख दिया यहाँ पे, ठीक है ना, कि कौन ज्यादा मिल रहा है कौन कम मिल रहा है, तो ये चीज आपको याद रखनी है। अच्छा जी, चलो ठीक है, व्हाइट मैटर ग्रे मैटर का क्लियर हो गया, ये आपके लिए एक्स्ट्रा था और आप इसके बिहाफ पे आपकी क्लास में जो टॉपर बन रहा हो उससे आप बात कर सकते हैं, अपनी नॉलेज का वॉर कर सकते हैं, नॉलेज वॉर, ठीक है ना, नॉलेज वॉर आप कर सकते हैं उससे। चलो ठीक है, कोई बात नहीं, मजा आता है वैसे नॉलेज वॉर करने में, ठीक है। अच्छा, सेंसरी NEURON से यहाँ पे कोई भी मैसेज आया है, इसको डिटेक्ट किया सेंसरी NEURON ने, और इसके बाद ये स्पाइनल कॉर्ड के अंदर गया और स्पाइनल कॉर्ड से मैसेज तुरंत आया वापस से, और ये आपके मोटर NEURON के थ्रू आपकी मसल के पास ये पहुँच गया, और मसल ने फिर क्या दिखाई, मूवमेंट दिखाई, क्योंकि मूवमेंट कौन दिखाते हैं, मसल दिखाते हैं, ठीक है ना। तो आई होप आपको यहाँ पता चला होगा कि सेंसरी NEURON और मोटर NEURON का क्या काम है, ठीक है ना, और रिफ्लेक्स एक्शन क्या होता है, कैसे कैसे हम अचानक से कोई भी चीज का फैसला लेते हैं बिना सोचे। अच्छा जी, मैंने क्या बोला, बिना सोचे। बिना सोचे मतलब ये जो रिफ्लेक्स एक्शन है वो कैसी प्रोसेस है, एक थॉटलेस प्रोसेस है। कैसी प्रोसेस है भाई, ये एक थॉटलेस प्रोसेस है, ठीक है ना। तो रिफ्लेक्स एक्शन आपकी एक थॉटलेस प्रोसेस है। और यहाँ पर जो सर ये reflex arc रह गया, इसका क्या, इसके बारे में तो आपने कुछ बताया नहीं। तो देखो भाई, आपका जो ये सेंसरी NEURON है, ठीक है ना, और जो ये स्पाइनल कॉर्ड है, और जो आपका ये मोटर NEURON है, ठीक है ना। इन्होंने मिलके क्या फॉर्म कर दिया, इन्होंने मिलके फॉर्म कर दिया आपका reflex arc, ठीक है ना। तो reflex arc में क्या क्या चीजें आती हैं, एक तो आपका सेंसरी NEURON और स्पाइनल कॉर्ड और आपका मोटर NEURON, ये तीनों ने मिलकर क्या बना दिया, reflex arc बना दिया है। I hope आपको reflex arc समझ में आया होगा और रिफ्लेक्स एक्शन भी आपको समझ में आया होगा कि रिफ्लेक्स एक्शन क्या होता है। एक क्वेश्चन राइज होता है, क्या इस रिफ्लेक्स एक्शन में ब्रेन की कोई इन्वॉल्वमेंट है? ब्रेन, क्या ब्रेन इसमें पार्टिसिपेट करता है? तो आपका जवाब सीधा सा बन जाएगा कि नहीं, इसमें ब्रेन कोई भी पार्टिसिपेशन नहीं करता है। ब्रेन इसमें क्या नहीं करता, कोई भी पार्टिसिपेशन नहीं करता है। अब क्यों नहीं करता है? क्योंकि ब्रेन की जो थॉट प्रोसेस है, ब्रेन की जो, जो थॉट प्रोसेस है वो क्या है, बहुत ही स्लो है। इतनी स्लो है कि आप इस पे हाथ लगा के अगर सोच रहे बैठ गए भाई इस हाथ को हटाऊं कि नहीं हटाऊं, कि हटाऊं कि नहीं हटाऊं, इतने में ही आपके हाथ की जो स्किन है वो डैमेज हो जाएगी। खैर हमारे पास इतना सोचने का टाइम नहीं है, इसीलिए इस तरह की प्रोसेस में ब्रेन की कोई भी इन्वॉल्वमेंट नहीं रहती है, ठीक है ना। तो बस खत्म, इतना ही आपको बताना था आज के LECTURE में, रिफ्लेक्स एक्शन, reflex arc, ये सब होते क्या हैं, ठीक है ना। I hope आपको यहाँ तक समझ में आया होगा, और अगर आपको ये LECTURE ऐसे ही पसंद आ रहे हैं तो आपको पता ही है कि सपोर्ट कैसे दिखाना है। खत्म करते हैं हम इस LECTURE को, धन्यवाद।